Hello student, today we are going to discuss sample paper analysis in biology subject. आज हम Biology का sample paper का एनालिसिस करेंगे ताकि आपके मेन एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स को आप गेन कर सकें। ओके, आपका जो सीबीएसई का पेपर होगा वो 70 मार्क्स का है और उसको 3 आवर्स में आपको कंप्लीट करना है। इट मीन्स हमें हर क्वेश्चन में टाइम को मैनेज करके क्वेश्चन का आंसर देना है ताकि 3 आवर्स में हमारे 70 मार्क्स का पूरा पेपर कंप्लीट हो जाए। इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बच्चों, आपका जो 70 मार्क्स का पेपर होगा इसके अंदर आपको थर्टी, 33 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इन 33 क्वेश्चंस को हमने 5 सेक्शन में डिवाइड किया है। बात करते हैं अपन सेक्शन ए की। सेक्शन ए के अंदर 16 क्वेश्चंस होंगे और ये 1 मार्क्स के होंगे। ओके, सेक्शन ए के अंदर 2 टाइप्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और ए आर क्वेश्चन। बात करते हैं अपन सेक्शन बी की। सेक्शन बी के अंदर आपको 5 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये 2 मार्क्स के होंगे। सेक्शन सी की बात करें तो इसके अंदर आपको 7 क्वेश्चंस होंगे और ये 3 मार्क्स के होंगे। सेक्शन डी की बात करें, सेक्शन डी में आपको 2 केस बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे और ये 4 मार्क्स के होंगे। सेक्शन ई की बात करें, इसके अंदर आपको 3 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ये 5 मार्क्स के होंगे। Section E long answer type questions मिलेंगे आपको देखने को या ऐसे टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसके बाद इस पूरे पेपर के अंदर आपको कोई बच्चों इंटरनल चॉइस देखने को नहीं मिलेगी, बट कुछ क्वेश्चंस के अंदर इंटरनल चॉइस दे रही है तो आप अपनी सुविधा के अनुसार उन क्वेश्चंस को आप <clears throat> अटेम्प्ट कर सकते हो। एक और बात कि जब भी आप पेपर करो और कोई क्वेश्चन की डिमांड है डायग्राम की, तो आपको neat and clean and well developed diagram को ड्रॉ करना है। ओके, अब बात करते हैं हम आगे सेक्शन ए। सेक्शन ए में आपके क्वेश्चन फर्स्ट है, the phenomenon where is the ovary develop into the fruit without fertilization is called. Option A parthenocarpic, apomixis, asexual reproduction and sexual reproduction. बेटा ये क्वेश्चंस जो दिया गया है ये क्वेश्चन NCERT बुक का chapter number 2 sexual reproduction in flowering plant से लिया गया है। आपको इसके अंदर क्या पूछा है कि विदाउट फर्टिलाइजेशन के फ्रूट बनाना है, ओवरी से फ्रूट बनाना है, तो इसका ऑप्शन क्या आएगा? पार्थेनोकार्पिक, ऑप्शन ए होगा। जब बेटा आप ऑप्शन ए पार्थेनोकार्पिक लिख दोगे तो आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the transfer of zygote और early embryo up to 8 blastomere into fallopian tube. Option A I F, I V F and E T, GIFT, GIFT and IUT, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। ये क्वेश्चन NCERT की बुक से चैप्टर नंबर जो 4 है रिप्रोडक्टिव हेल्थ उससे लिया गया है। अब ये कह रहा है कि हम जाइगोट को ट्रांसफर कर रहे हैं किसके अंदर, फिलोपियन ट्यूब के अंदर, तो इसका आंसर क्या जाएगा, जिफ्ट आंसर जाएगा। जैसे आप जिफ्ट लिखोगे ऑप्शन बी जिफ्ट आंसर, तो आपको यहाँ पर 1 मार्क्स मिल जाएगा।
हेलो स्टूडेंट्स, अब बोर्ड की टेंशन खत्म। ALLEN Career Institute की 34 इयर्स की लेगेसी का बेनिफिट अब आपको बोर्ड्स में भी मिलने वाला है। हम आपके लिए लाए हैं PYQs, sample papers, NCERT solutions and a combo of practical booklets, जिसमें आपको एक साथ मिलेंगे पीसीबी और पीसीएम के प्रैक्टिकल्स, और ये सब अवेलेबल है ई कॉमर्स साइट फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन से dihybrid cross prove the law of. Dihybrid cross में कौन सा लॉ प्रूव होता है, तो हम सब जानते हैं बच्चों इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट लॉ प्रूव होता है, तो इसका आंसर डी होगा। जब आप इसको लिख लोगे तो आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन NCERT की बुक में चैप्टर नंबर 5 से लिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Plasmodium enters the human body as. Option A female Anopheles mosquito, sporozoites, trophozoite and hemozoin. यह क्वेश्चन NCERT बुक के chapter number 8 human and health disease से लिया गया है। अब हम जानते हैं कि जब भी कोई फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो किसी ह्यूमन को बाइट करता है तो उसकी सलाइवा के अंदर स्पोरोजोइट स्टेज होती है। इसका मतलब है कि जो ह्यूमन की बॉडी के अंदर जो प्लाज्मोडियम की स्टेज एंटर होगी वो कौन सी होगी, स्पोरोजोइट होगी। ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा cannabis sativa yield. Cannabis sativa से कैनाबिनोइड्स एल्कोहल्स बनते हैं और उन इसी से भांग, चरस और गांजा प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। तो उसका सही आंसर क्या होगा, D, all of the above. जब आप ऑप्शन डी लिख करके ऑल ऑफ द अबव लिख दोगे तो आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा। और ये क्वेश्चंस भी आपका chapter number 8 human and health health disease से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका a nucleoside differ from nucleotide because it lacks the. कहने का मतलब है कि न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोसाइड से क्या क्यों डिफर है, इसका ऑप्शन है nitrogen base, sugar, phosphate group and hydroxyl group. तो हम जानते हैं कि न्यूक्लियोटाइड जो तीन कंपोनेंट से मिलकर बना होता है, nitrogen base, sugar and phosphate, जबकि न्यूक्लियोसाइड के अंदर एक कंपोनेंट एब्सेंट होता है, वो होता है फॉस्फेट ग्रुप, तो इसका आंसर जाएगा फॉस्फेट ग्रुप। जैसे ही आप सी ऑप्शन लिख के फॉस्फेट ग्रुप लिखते हो तो आपको इसके अंदर 1 मार्क्स मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा Saccharomyces cerevisiae in employed in production of. बच्चों हम जानते हैं सैकेरोमाइसिस सेरिविसी जो है एक तरह की फंजाई है और ये फर्मेंटेशन के काम आती है। <clears throat> इसके ऑप्शन है idli, beer, bread, all of the above. ये क्वेश्चंस भी NCERT बुक के चैप्टर नंबर 10 ह्यूमन वेलफेयर से लिया गया है। अब हम जानते हैं कि सैकेरोमाइसिस सेरिविसी से इडली भी बनती है, बियर भी बनती है, ब्रेड भी बनती है, तो इसका ऑप्शन क्या आएगा? आंसर डी ऑप्शन इसका आंसर होगा, all of the above. Next है बच्चों, the protein product of the BT toxin gene cry first AC and cry second AB are responsible for controlling. Option है bollworm, roundworm, moth and fruit fly. ये क्वेश्चन NCERT की book chapter number 12 biotechnology and its application से लिया गया है बेटा। इस क्वेश्चन को हम ध्यान से पढ़ेंगे और इसका आंसर देंगे। ये कहना चाहता है कि बीटी टॉक्सिन जो जीन है cry first AC and cry second AB, ये एक प्रोटीन को कोड करके प्रोटीन बनाते हैं। ये प्रोटीन किसके लिए रेस्पॉन्सिबल, कंट्रोलिंग, कंट्रोल करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, तो हम जानते हैं बॉल वर्म को। तो बच्चों आपको अच्छे से ऑप्शन देख करके ऑप्शन, सही ऑप्शन को चूज करके आंसर देना है, option A, okay, bollworm. Next question से question number 9, which of the following is called the lungs of planets? Option A tropical rain forest, Thar desert, Amazon rain forest and temperate deciduous forest. Okay, we know ये क्वेश्चन भी NCERT के chapter number 15 biodiversity and conservation से लिया गया है और इसका आंसर किया जाएगा अमेजोन रेन फॉरेस्ट, क्योंकि NCERT की लाइन है ये। ओके, अमेजोन रेन फॉरेस्ट जैसे आप इसको लिखोगे आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how does seasonal variation take place on earth? Option A rotation on its own axis, rotation around the sun, C option है rotation of moon around the earth और डी है बोथ ए एंड बी। ये क्वेश्चन NCERT बुक के चैप्टर नंबर 13 से लिया गया है और ये NCERT की लाइन ही लिखी हुई है कि सीजनल वेरिएशन जो अर्थ पे आते हैं वो किसके कारण आते हैं, तो इसके सही ऑप्शन है D A and B. It means A option rotation on its own axis and rotation around the sun. तो सही आंसर क्या आएगा इसका? डी आंसर है इस तरह से बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन सही हमारा, Match the item in column A and column B. आपको कॉलम ए को एंड कॉलम बी को मैच कराना है और सही ऑप्शन पर टिक करना है। ओके, इस तरह का क्वेश्चन आपके आता है, ये ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पर। तो आपको क्या करना है कि ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है। अब इसको पढ़ने पर आपको पता चलेगा कि ये क्वेश्चन चैप्टर नंबर 13 से लिया गया है। बायोटिक बायोटिक जो इंटरेक्शन होती है उससे इस क्वेश्चन को लिया गया है। अगर हम इसको मैच कराएं तो देखेंगे कि ए जो है ये थर्ड से मैच कर रहा है, माइक्रोराइजा सेकंड से मैच कर रहा है, ठीक है, और <clears throat> सी की बात करें ये फोर्थ से मैच कर रहा है, और डी की बात करें ये कॉमनलिज्म से मैच कर रहा है। तो इसका सही ऑप्शन क्या आएगा? Option B. जैसे ही आप इसको ऑप्शन बी लिखते हो आपको 1 मार्क्स मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in rivet proper hypothesis what do you mean by rivets? Option A species, ecosystem, biodiversity and biosphere. ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। हम जानते हैं कि रिवेट हाइपोथेसिस पॉल एरिक ने दी थी, ओके, और उन्होंने कहा था कि जो इकोसिस्टम है वो एरोप्लेन है और जो स्पीशीज है वो रिवेट है। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा? स्पीशीज ए ऑप्शन होगा इस तरह से। और जब आप इसका आंसर ए स्पीशीज लिख देते हो तो आपको यहाँ पर 1 मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। ये चैप्टर, ये क्वेश्चन भी NCERT books chapter number 15 biodiversity and conservation से लिया गया है। नेक्स्ट जो हमारा अगला सेगमेंट है ए सेक्शन के अंदर ही, वो सेगमेंट है क्वेश्चन नंबर 13 से 16 तक। इसमें एसर्शन एंड रीजन के क्वेश्चंस आएंगे। इट मीन्स 2 सेगमेंट देगा एसर्शन एंड रीजन का। उन दोनों को आपको अच्छे से रीड करना है। फिर इस तरह से आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, इन चार ऑप्शन को अच्छे से रीड करके आपको सही आंसर को टिक करना है। जैसे मान लो आपको दो स्टेटमेंट दे दिए, एसर्शन दे दिया और रीजन दे दिया। ए ऑप्शन दे दिया both A and R true, A भी सही है और आर भी ट्रू है, and R is the correct explanation of A, और आर ए को अच्छे से एक्सप्लेनेशन करता है। बी की बात करें, बोथ ए आर ट्रू, दोनों सही है लेकिन आर ए को एक्सप्लेनेशन नहीं करता है। ओके, ऑप्शन सी की बात करें, A is true but R is false. D option है A is false but R is true. इन चार ऑप्शन में से जो सही होगा वो हम लगाएंगे। क्वेश्चन देखते हैं इसके। क्वेश्चन नंबर 13, ये क्वेश्चन दे रखा है, इसको ध्यान से देखो बच्चों। एसर्शन दे रखा है in angiosperm the male gametophyte is the pollen grain. Reason दे रखा है pollen grain contain stigma, style and ovary.
एसर्शन की बात करें तो एंजियोस्पर्म प्लांट के अंदर एसर्शन क्या है, in angiosperm the male gametophyte is the pollen grain. कहने का मतलब है कि पोलन ग्रेन मेल गैमेटोफाइट की फर्स्ट सेल्स होती है, हम जानते हैं, बिल्कुल सही है, बट जो रीजन है pollen grain contain stigma style ovary. हम जानते हैं कि स्टिग्मा स्टाइल ओवरी फीमेल मतलब पिस्टिल के पार्ट है, तो आर गलत है, तो इसका सही ऑप्शन क्या जाएगा, सी जाएगा, A is true but R is false. जब आप इसको इस तरह से लिख देते हैं तो आपको मार्क्स मिलेंगे, मिल जाएंगे, वन मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा एसर्शन दे रखा है स्टोन्स आर बेसिक नेचर, फिर रीजन दे रखा है stones are rich in the amino acid lysine and arginine. हम जानते हैं कि स्टोन जो होता है अमीनो एसिड प्रोटीन से, अमीनो एसिड से मिलकर बना है, ओके, और अमीनो एसिड क्या होता है इसके अंदर, लाइसिन एंड आर्जिनिन, और लाइसिन और आर्जिनिन क्या होते हैं, बेसिक नेचर के अमीनो एसिड है। तो स्टोन्स आर बेसिक एसिड ये राइट है, और फिर क्या कह रहा है, stones are rich in the amino acid lysine and arginine. मतलब कहने का मतलब है कि ए, असर्शन एंड रीजन दोनों सही है और आर ए को क्या कर रहा है, अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा है, तो उसका सही ऑप्शन क्या होगा, ए होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा एसर्शन दे रखा है syphilis, gonorrhoea and AIDS are S T I S. S T I S का मतलब होता है sexual transmitted, transmitted infections. Reason दे रखा है these disease are transmitted through sexual intercourse. देखा जाए तो एस टी आई से डिसीज होती है, मतलब एस जो है सही है, एसर्शन क्या है सही है। रीजन देखें तो रीजन भी सही है और रीजन ए को एक्सप्लेन कर रहा है, तो उसका सही ऑप्शन क्या होगा बच्चों, ए ऑप्शन होगा। That is clear. इसी तरह से क्वेश्चंस आएंगे, हमें हड़बड़ाहट नहीं करनी है, हमें जल्दबाजी नहीं करनी है, हमें अच्छे से क्वेश्चन पढ़ना है, अच्छे से ऑप्शन पढ़ने हैं, उसका आंसर देना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, एसर्शन दे रखा है the conservation of productivity at next trophic level is 10%। Reason दे रखा है energy is lost in the respiration process. तो हम जानते हैं ए और आर दोनों सही है, एसर्शन भी सही है और ये भी सही है, और यहाँ आर ए को एक्सप्लेन कर रहा है, तो सही आंसर क्या आएगा, ऑप्शन ए। अब आते हैं हम हमारा नेक्स्ट जो सेक्शन है, ए सेक्शन के बाद बी सेक्शन। बी सेक्शन बच्चों हमारे 2 मार्क्स का है और यहाँ से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनके हमें कैसे आंसर लिखने हैं ताकि हमारे मैक्सिमम मार्क्स मेन पेपर में गेन हो सके। तो देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 17, इस तरह से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। The following in the illustration of the sequence of ovarian event A to I in a human female. एक ह्यूमन फीमेल के अंदर आपको इस तरह के ओवेरियन इवेंट मिलेंगे।
ठीक है, और आपको इनको अच्छे से रीड करना है, अच्छे से ऑब्जर्व करना है इस डायग्राम को। करने के बाद इसके क्वेश्चंस को अच्छे से रीड करना है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, उसके बाद उसके आंसर देने हैं। जैसे बात करें identify the figure that illustrate ovulation. अब क्या कह रहा है ये कि इस फिगर को अच्छे से देखें और ओव्यूलेशन कहाँ हो रहा है, हम जानते हैं ओव्यूलेशन एफ वाले में हो रहा है, तो इसका आंसर क्या जाएगा, एफ आ जाएगा। फिर कह रहा है कि and maintain the stage of oogenesis it represent, और इसमें कौन सी स्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो हम जानते हैं सेकेंडरी oocyte. क्लियर बात बेटा? जब आप ये ए का, ए का आंसर लिख देते हो तो आपको वन मार्क्स मिल जाएगा। बी पार्ट क्या है इसका, name the ovarian hormone and pituitary hormones that have caused the above maintain event. जब आप इसके हार्मोन्स के नाम लिख देते हो तो आपको one plus one is equal to two marks मिल जाएंगे। बेटा NCERT के पेपर में हमें ज़्यादा नहीं लिखना है, जितना आपसे पूछा जाए, जितना क्वेश्चन की डिमांड है उतना ही हमें लिखना है, ताकि हमारे मैक्सिमम मार्क्स आ जाए और टाइम भी हमारा सही समय पर मैनेज हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 18, name a human genetic disorder due to the following. इसके सब पार्ट है, A part an additional X chromosome in male, B part है deletion on of one X chromosome in female. Okay, समझ में आया बात कि अगर मेल में एक्स क्रोमोसोम एडिट कर दें तो क्या होगा और फीमेल में एक्स क्रोमोसोम डिलीट कर दे तो क्या होगा। अगर हम ऐड करते हैं तो वो सिंड्रोम होगा Klinefelter syndrome. It means male के अंदर एक्स एक्स वाई क्रोमोसोम हो जाएगा। इसकी बात करना है, इसमें एक एक्स क्रोमोसोम कम करना है फीमेल में तो ये एक्स जीरो हो जाएगा, तो ऐसी फीमेल क्या हो जाएगी, टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। जब आप इन दोनों पार्ट के आंसर लिख देते हो तो आपको one plus one is equal to two marks मिल जाते हैं। आपको इनके बारे में नहीं लिखना है, अगर लिखोगे तो आपका टाइम कम पड़ जाएगा, वहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन छूटने के चांसेस बढ़ जाएंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। इसके टू पार्ट है। ए पार्ट में क्या है, name the source of heroin drugs. फिर बी पार्ट में क्या, write the effect of heroin on the human body. अब आप जब इनका नाम लिख देते हो और इसके बॉडी पर क्या इफेक्ट होते हैं वो लिख देते हो तो आपको one plus one is equal to two marks मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 20, mention the difference in the mode of action exonuclease and endonuclease enzyme. Question number 20 का ए पार्ट क्या कह रहा है कि हमें हेक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस में एक्शन में क्या डिफरेंस है उसको हमें बताना है। इसका जो बी पार्ट है वो कह रहा है कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का फंक्शन क्या है, कैसे फंक्शन करता है। जब आप इनके डिफरेंस लिख देते हो एंड फंक्शन क्या है ये लिख देते हो तो आपको one plus one is equal to two marks मिल जाएंगे। मैं फिर कह रहा हूँ कि जितना क्वेश्चंस की डिमांड है आपको उतना ही आंसर देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है। हम जानते हैं हेक्सोन्यूक्लियस डीएनए के एंड से कट करता है और एंडोन्यूक्लियस एंजाइम डीएनए के मिड की स्पेसिफिक पोजीशन से कट करता है। फिर कह रहा है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम का फंक्शन क्या है, ये एंजाइम जो डीएनए में पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होती है वहां से इसको कट करेगा, इसका ये मेन फंक्शन है। तो आपको यहाँ क्या मिल जाएगा, one plus one is equal to two marks मिल जाएंगे। ये question chapter number 11 NCERT book से लिया गया है। हमारा 21 क्वेश्चन है, study the three different age pyramid for human population given below and answer the questions that follow. आपको सबसे पहले ये थ्री एज पिरामिड का डायग्राम दे रखा है, इसको अच्छे से एनालिसिस करना है, क्वेश्चंस पढ़ना है अच्छे से, फिर इसके जो पार्ट दे रखे हैं उन पार्ट के क्वेश्चंस को रीड करना है, रीड करने के बाद क्वेश्चन की डिमांड क्या है उस तरह से हमें आंसर देना है। जैसे बात करें write the name given to each of this age pyramid. अब ये कह रहा है कि जो थ्री एज पिरामिड दे रखे हैं उनके नाम क्या है, तो नाम लिखने हमें एक्सपांडिंग, स्टेबल एंड डिक्लाइन। ए तो हो जाएगा एक्सपांडिंग, बी हो गया हमारा स्टेबल पिरामिड और सी हो जाएगा डिक्लाइन पिरामिड। फिर नेक्स्ट इसके बाद पूरा mention the one which is ideal for human population and why. जब आप इसका आंसर लिख देते हो कि आइडियल पिरामिड क्या होता है, स्टेबल वाला होगा, तो आपको यहाँ पर भी one plus one is equal to two marks easily मिल जाएंगे। बच्चों NCERT में जितना पूछा जाए उतना ही आंसर देना है हमें। क्लियर ये बात? नेक्स्ट, अब 21 में हमारा एक इंटरनल चॉइस दे रखी है, इसको भी ध्यान से देखो। What is the trophic level in an ecosystem. फिर दे रखा है B part, explain the role of first trophic level in an ecosystem. कह रहा है कि what is the trophic level in ecosystem, ecosystem में ट्रॉपिक लेवल क्या होता है। आपको यहां पर ट्रॉपिक लेवल की डेफिनेशन देनी है बच्चों। जैसे आप डेफिनेशन दोगे वन मार्क्स मिल जाएगा। फिर बी पार्ट में कह रहा है explain the role of first trophic level in ecosystem. अगर आप इकोसिस्टम में फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल का रोल क्या है इसके बारे में लिख देते हैं तो आपको फर्स्ट मार्क मिल जाएगा। क्या रोल है, हम जानते हैं कि प्रोड्यूसर होते हैं, सोलर लाइट को कंज्यूम करते हैं, ओके, और क्या बनाएंगे, केमिकल एनर्जी बनाएंगे और आगे नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल में देंगे। तो आप जब इस क्वेश्चन का आंसर ये लिख देते हो तो आपको one plus one is equal to two mark easily मिल जाएंगे। आपको उसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है। सीबीएसई के आंसर क्वालिटी डिपेंडेंट होते हैं, ना कि क्वांटिटी डिपेंड पे है। ओके, अब आता है हमारा सेक्शन सी। सेक्शन थ्री मैंने आपसे कहा था कि ये थ्री मार्क्स का है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं अपन। Where are the following structure present in a male gametophyte on the angiosperm? Mention the function of each one of them. Okay, एक मेल गैमेटोफाइट की स्ट्रक्चर है, उसके अंदर ए और बी पार्ट है, इनको हमें डिस्क्राइब करना है, इनको हमें लिखना है, इनके फंक्शन लिखने हैं। और जब आप इनके फंक्शन लिख देते हैं, स्पोरो स्पोरोपोलिनिन क्या होता है, ठीक है, पोलन ग्रेन की एक्साइन में एक्साइन जो बनती है वो स्पोरोपोलिन की बनती है, ये क्या फंक्शन है, ये जब लिख देते हो तो आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे। और जब आप जनरेटिव सेल्स के बारे में लिख देते हो कि पोलन ग्रेन के अंदर एक जनरेटिव सेल्स होती है जिससे टू मेल गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है, तो आपको वन मार्क्स मिल जाएगा। इसमें two plus one is equal to three marks आपको यहाँ से मिल जाएंगे। कौन से सेक्शन? सी सेक्शन में से। Question number twenty three, draw a label of a mature human sperm, label any two part and write their function. मैंने आपसे पहले भी कहा था जब जनरल इंस्ट्रक्शन की बात की थी कि अगर क्वेश्चन की डिमांड डायग्राम की है तो हमें neat and clean and well label diagram बनाना है। तो ये डायग्राम स्पर्म का लेबल कर दिया। अब इसके कोई टू पार्ट को आपको फंक्शन लिखने हैं, तो एक्रोसोम और मिडिल पीस के हम इसमें के बारे में लिख सकते हैं फंक्शन। जब आप लिख देते हो तो वन मार्क्स इसका मिल जाता है, वन मार्क्स इसका और वन मार्क्स इसका, तो one plus one plus one is equal to three marks आपको इस क्वेश्चन के आंसर में मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, आपको यहाँ पर एम आर एन सेगमेंट दे रखा है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, first write the codons A and B. Codons A क्या है और कोडोन बी क्या है, आपके इनको लिखना है। फिर पूछ रहा है what do they code for, और ये कोड किसको कोड कर रहे हैं उनके बारे में लिखना है, क्या कोड कर रहे हैं। फिर है व्हाट इज अमीनो एसाइलेशन, इसके बारे में हमें लिखना है। तो आंसर है कि जब आप code A A U G and B U A A U A G U G A लिख देते हैं तो आपको वन मार्क्स मिल जाएगा। जब आप इनके लिख देते हो कि ये किस काम आते हैं, हम जानते हैं कि ए यू जी तो इनिशियल कोडोन है मेथियोनिन, और बाकी ये जो बी वाले कोडोन है ये क्या है, स्टॉप कोडोन है, तो आपको वन मार्क्स मिल जाता है। फिर आप अगर डेफिनेशन लिख देते हो इसकी अमीनो एसाइलेशन की तो आपको वन मार्क्स मिल जाता है। It means one plus one plus one is equal to three marks आपको मिल जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा twenty five, arrange the Ramapithecus, Australopithecus and Homo habilis in the order of their evolution on the earth. Okay, इनको हमें ऑर्डर में अरेंज करना है और इनके कैरेक्टर्स लिखना है। जब हम इनको ऑर्डर में अरेंज कर देते हैं तो आपको वन मार्क्स यहाँ मिल जाएगा, और जब इनके कैरेक्टर्स लिख देंगे तो आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे। इस तरह से आपको one plus two is equal to three marks आपको यहाँ से मिल जाएंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, Study the figure of ringworm affect area skin given the below. आपको ये डायग्राम दे रखा है, इसमें स्किन का ये वाला जो पार्ट दिख रहा है ये इन्फेक्टेड है, ओके, अफेक्टेड हो रहा है ये किससे, इस रिंग वॉर्म से। तो इसके जो सब पार्ट है A and B, A part में क्या है, name any two causative organism responsible for ringworm, कि उन ऑर्गेनिज्म के नाम लिखना है जिसके कारण ये रिंग वॉर्म हुआ है। ओके, सेकंड है state any two symptoms of this disease. Okay, जब आप इनके ऑर्गेनिज्म के नाम लिख देते हैं और सिम्टम्स लिख देते हैं तो आपको one plus two is equal to three marks इस क्वेश्चन से मिल जाएंगे। ओके, इसकी जो इंटरनल चॉइस है देखते हैं इसको। Write the scientific name of the two species of filarial worm causing filariasis. Okay, filariasis disease को कॉज करने वाली दो साइंटिफिक स्पीशीज का नाम लिखना है। How do they affect the body of infected person. Okay, कि ये इन्फेक्टेड पर्सन की जो बॉडी है उसको अफेक्ट कैसे करता है और ये स्प्रेड कैसे होता है। ये इसके थ्री पार्ट्स हैं इंटरनल चॉइस के। जब इसके आंसर आप इस तरह से दे देते हो, टू स्पीशीज के नाम लिख देते हो, ठीक है, कैसे इन्फेक्शन हो रहा है, कैसे इन्फेक्ट हो रहा है ये लिख देते हैं, और किसके कारण ट्रांसमिटेड हो रहा है, तो ये जब आप लिख देते हो या तो आपको यहाँ पर थ्री मार्क्स मिल जाते हैं। One marks, one marks, one marks is equal to three marks. Next question से हमारा, Mukesh was doing the gel electrophoresis to purify DNA fragment. Give below is the sketch of the observation of the experiment performed by him. Okay, Mukesh नाम का लड़का है, वो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से डीएनए को क्या करना चाहता है, प्यूरिफाई करना चाहता है, उसका स्केच दे रखा है यहाँ। ओके, उसके बाद आपके क्वेश्चन दे रखे हैं, आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको आंसर देना है। उसने पूछा है कि जो डीएनए का जो सैंपल होगा उसको लोडेड कहाँ किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा, यहाँ ए पर किया जाएगा। ठीक है, फिर कह रहा है कि, अ, डीएनए बैंड की जो पोजीशन है डिफरेंट, उसका कारण क्या है, अकॉर्डिंग टू साइज। अगर सेगमेंट डीएनए का बड़ा है तो वो कम मूव करेगा, अगर स्मॉल साइज है तो वो ज़्यादा मूव करेगा, इस तरह से। फिर कह रहा है कि डीएनए विजुअलाइज कैसे होगा, तो हम जानते हैं कि जब डीएनए को एसिडियम ब्रोमाइड से ट्रीट करते हैं, उसके बाद अल्ट्रावायलेट रेज दी जाती है तो हमें ऑरेंज कलर के बैंड दिखाई देते हैं। जब आप इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर लिख देते हो तो one plus one plus one is equal to three marks आपको यहाँ से मिल जाएंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन से, name the types of interaction seen each of the following example. ठीक है, कुछ इंट्रैक्शन दे रखी है, ठीक है, और इन इंट्रैक्शन के जो एग्जाम्पल है इनसे हमें उस इंट्रैक्शन का नाम देना है। तो Ascaris worm living the intestine of the human, wasp pollinating fig inflorescence, third है clown fish living among the tentacles of sea anemone. तो हम जानते हैं कि फर्स्ट की इंटरेक्शन क्या होगी, पैरासिटिज्म, सेकंड की म्यूचुअलिज्म एंड थर्ड की कमेलिज्म। जब आप इन तीनों इंटरेक्शन के नाम लिख देते हो तो आपको one plus one plus one is equal to three marks मिल जाते हैं। इनके बारे में नहीं लिखना है कि ये क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। मैंने पहले भी कहा NCERT का जो पेपर होगा उसके अंदर आपको जितना क्वेश्चंस की डिमांड है उतना ही आपको आंसर देना है। ओके, हमारा सेक्शन डी स्टार्ट होता है। इसके अंदर आपको 29 एंड 30 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो केस बेस होंगे। केस बेस का मतलब आपको इस तरह का एक पैरा दिखाई देगा, पैराग्राफ। इस पैराग्राफ को आपको ध्यान से रीड करना है अच्छे से। करने के बाद इसके क्वेश्चन दिएंगे और इन क्वेश्चंस को आपको आंसर देना है ध्यान से। ओके, ये पैराग्राफ दे रखा है। अब आपसे क्वेश्चन देखो, A what are the common symptoms of AIDS. जब आप एड्स के कॉमन सिम्टम्स लिख देते हो कि एड्स होने पर क्या-क्या सिम्टम्स दिखते हैं तो आपको यहाँ पर मार्क्स मिल जाएगा। बी है mention two disease that spread through the sexual contact, कि सेक्सुअल कॉन्टैक्ट आने पर कौन सी डिसीज स्प्रेड होती है, तो डिसीज के नाम लिखना है। फिर आता है name any three prevent measure of the AIDS disease, कि हम एड्स की डिसीज से कैसे प्रिवेंट हो उसके आपको 3 पॉइंट लिखने हैं। सी का इज इंटरनल चॉइस है how AIDS can be diagnose, कि एड्स को डायग्नोस करने के लिए कौन-कौन सी टेक्निक का यूज़ किया जाता है, कैसे करते हैं, उसका लिख देते हैं। जब हम इनके आंसर लिख देते हैं इस तरह से तो आपको यहाँ पर क्वेश्चंस के आंसर लिखने पर आपको यहाँ मार्क्स मिल जाते हैं। ए लिखने पर 1 मार्क्स मिल जाएगा, बी लिखने पर आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा और सी लिखने पर आपको 2 मार्क्स मिल जाएंगे। तो 1 plus 1 plus 2 is equal to 4 marks. इस तरह से बेटा आपको आंसर देना है। जैसे आप आंसर दोगे आपको 4 मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वही एक पैराग्राफ दे रखा है, पैराग्राफ को अच्छे से लर्न करना है, ठीक है, रीड करना है। करने के बाद उसके क्वेश्चन दे रखे और उसका आंसर देना है। जैसे एक ही बात करूं, name the stage of cell division where segregation of an independent pair of chromosomes occurs. ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उस स्टेज, सेल डिवीजन की उस स्टेज का नाम बताइए जहां पर क्रोमोसोम का इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेशन होता है। क्वेश्चन नंबर बी है, is it true with respect to chromosomal theory of inheritance that both chromosomes as well as gene segregate at the time of gametes formation such that complete pair is transmitted to gametes. ये क्वेश्चन कह रहा है कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस में क्या क्रोमोसोम के साथ जीन का भी सेग्रीगेशन होता है? अगर होता है तो यस, नहीं होता तो नो आंसर आएगा।
What does the chromosomal theory of inheritance, जो सी पार्ट है इसके अंदर हमें chromo-, chromosomal theory of inheritance को लिखना है। इसका सी का जो इंटरनल चॉइस है, why did Morgan prefer to work with fruit fly for his experiment, state any three reason. ये क्वेश्चन कह रहा है कि मॉर्गन ने फ्रूट फ्लाई मतलब ड्रोसोफिला जो, अ, फ्रूट फ्लाई ली थी उसका कारण क्या था अपने एक्सपेरिमेंट में इसी पे काम करने का। जब आप क्वेश्चन के आंसर इस तरह से लिख देते हैं तो आपको वहाँ पर 4 मार्क्स मिल जाएंगे। अब हमारा स्टार्ट होता है सेक्शन ई, ये 5 मार्क्स का है, इसके अंदर 3 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर देखते हैं अपन 31, name the hormone secreted. हमें जो हार्मोन सिक्रीट हो रहे हैं उनके नाम लिखने हैं। तो फर्स्ट के अंदर भी 2 पार्ट दे रखे हैं, ए पार्ट है by corpus luteum and placenta, हमें कोई 2 एनी हार्मोन्स के नाम लिखने हैं यहाँ पर। बी है during the follicular phase and parturition, follicular phase और पार्चुरेशन में कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं उनके भी नाम लिखने हैं। सेकंड है name the stage in a human female where, okay, कि ह्यूमन फीमेल में कौन से स्टेज है उनके नाम लिखने हैं। इसके 2 पार्ट है, ए पार्ट है corpus luteum and placenta coexist. ये कहना चाहता है कि कार्पस लूटियम और प्लेसेंटा कहाँ पर दिखाई देंगे एक साथ। फिर बी है corpus luteum temporarily cease to exist, और यह पूछ रहा है कि कार्पस लूटियम टेम्पररी कहाँ पर सीज हो जाता है, तो इसका आंसर ये दे रखे हैं। जब आप इस क्वेश्चन के आंसर इस तरह से लिख देते हैं कि कार्पस लूटियम से प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बनता है, प्लेसेंटा से H C G, L P L, H P L, estrogen, तो यहाँ से मार्क्स मिल जाएंगे आपको। फॉलिकुलर फेज से कौन सा हार्मोन बन रहा है, जब आप हार्मोन्स लिख दोगे तो ये इस तरह से आप जब क्वेश्चंस का आंसर लिखोगे तो आपको यहाँ से मार्क्स मिल जाएंगे, 5 मार्क्स। इसी का और है, और मतलब internal choice, what is the spermatogenesis, brief describe the process of spermatogenesis. 5 marks का है। आपसे पूछा गया स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, तो आपको स्पर्मेटोजेनेसिस की डेफिनेशन लिखनी है यहाँ पर, फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म, बस। फिर ब्रीफ डिस्क्राइब करना है आपको यहाँ पर स्पर्मेटोजेनेसिस को। तो आप जब लिख देते हो तो आपको यहाँ पर मार्क्स मिल जाते हैं, 3 plus 2 is equal to 5 marks. इसका आपको ध्यान रखना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in malaria patient the rupture of RBC is associate with the release of toxic substance hemozoin, which is responsible for the chills and high fever recurring every 3 to 4 days. आपको ये दे दिया, इससे आपको एनालाइज हो जाएगा कि ये क्वेश्चंस मलेरिया से लिया गया है। इसके जो थ्री सब पार्ट है इनको देखते हैं क्या पूछ रहा है। Give the scientific name of the parasite the cause malignant malaria in human. ये क्या कह रहा है कि मैल्जिनेट मलेरिया जो ह्यूमन में हो रहा है वो किसके कारण, क्यों, कौन से पैरासाइट के कारण हो रहा है, उसका नाम लिखना है साइंटिफिक। ओके, फिर बी है at what stage does the parasite enter in the human body. Okay, और कौन सी स्टेज है जो बॉडी के अंदर एंटर करती है ह्यूमन की, उसका नाम लिखना है। फिर है trace its life cycle of human body, और लाइफ साइकिल को ह्यूमन बॉडी के अंदर जो लाइफ साइकिल होती है प्लाज्मोडियम की, उसके बारे में लिखना है। जब आप इनके आंसर इस तरह से लिख देते हैं तो आपको उसके अंदर मार्क्स मिल जाएंगे। ओके, ये life cycle one plus one plus three is equal to five marks. Next इसका जो इंटरनल चॉइस है उसको देखते हैं। Name the enzyme that catalyse the transcription of H R N. ठीक है, कि एच आर एन का जो ट्रांसक्रिप्शन को जो कैटलिस्ट करता है उस एंजाइम का नाम लिखना है यहाँ। फिर कह रहा है कि ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का यहाँ हमें एक सिस्टमेटिक डायग्राम बनाना है। Explain the function of each, और प्रत्येक के फंक्शन को एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो देखते हैं आरएनए पॉलीमरेज, ये इसका डायग्राम है और ये इसके हमने प्रोमोटर, स्ट्रक्चरल और टर्मिनेटर को हमने यहाँ फंक्शन को एक्सप्लेन किया है। जब आप इतना लिख देते हो आंसर तो आपको one plus two plus two is equal to five marks यहाँ से मिल जाएंगे। अब हमारा यह लास्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर ये पैरा दे रखा है और ये क्वेश्चन दे रखे हैं आपको। ओके, इसके पार्ट है, सब पार्ट ए पार्ट है name the company who formed first genetic engineer insulin. यहाँ पर आपको उस कंपनी का नाम बताना है जिसने first time genetic engineer insulin को फॉर्म किया था। ओके, फिर दे रखा है next question, what is difference between pro insulin and insulin. और यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रो इंसुलिन और इंसुलिन में क्या डिफरेंस होते हैं, उनके बारे में लिखो। फिर सी सी क्वेश्चन है आपका, insulin can be orally administered to diabetic peoples और नॉट वाई। ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनको क्या हम ऑरली इंसुलिन दे सकते हैं या नहीं। ओके, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how are two short polypeptide chains of insulin linked together. ये क्या कह रहा है क्वेश्चन कि जो इंसुलिन की जो टू पॉलीपेप्ट शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती है उनके बीच बॉन्ड कौन सा बनता है। जब आपका इसका आंसर इस तरह से लिख देते हैं कि कंपनी का नाम इली लिली है, प्रो इंसुलिन के अंदर सी पेप्टाइड चेन होगी जबकि इंसुलिन के अंदर एब्सेंट होगी। ओके, हम डायबिटिक पेशेंट को डायरेक्ट इंसुलिन ऑरली नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? वो डाइजेस्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर ई कोलाई और कौन सा बॉन्ड होगा? डाइसल्फाइड बॉन्ड। जब आप इसको लिख देते हो तो आपको पता है कि A B C D E one one marks के आपको फाइव मार्क्स यहाँ से मिल जाएंगे। इसकी इंटरनल चॉइस है, इस तरह का पैरा दे रखा है और आपको एक क्वेश्चन दे रखे हैं। Write the name of disease which cause due to deficiency of enzyme adenosine di deaminase. Okay, write the name, हमें उस डिसीज का नाम बताना है जो एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी से होती है। हम जानते हैं ADA. Mention a possible patent cure for the ADA deficiency patient. Okay, फिर क्वेश्चन दे रखा है what is the gene therapy, gene therapy क्या होती है। फिर है what do children cured by enzyme replacement theory for ADA deficiency need periodic treatment. आपको इस तरह से क्वेश्चंस मिलेंगे, क्वेश्चंस के आंसर आपको इस तरह से देना है बच्चों, जितना पूछा है उतना। ओके, मैं फिर कह रहा हूँ सीबीएसई के पेपर में आपको क्वांटिटी नहीं लिखनी है, आपको क्वालिटी पे ध्यान ध्यान देना है। जितना पूछे, अब उसने क्या पूछा कि एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की कमी से कौन सी डिसीज होगी, एडीए, बस खत्म बात। ओके, तो इस तरह से जब आप आंसर क्वेश्चंस के आंसर दे दोगे तो आपको यहाँ पर मार्क्स मिल जाएंगे फाइव, और इस तरह से आपका पेपर कंप्लीट होता है। आई होप हमने जो Sample Paper का एनालिसिस किया उससे आपके मेन एग्जाम में मैक्सिमम आपको आप गेन करोगे। All the best.